आज 23 फरवरी 2023 दिन गुरुवार है। Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सरकारी विभागों में छह माह में रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया होगी पूरी। मध्य प्रदेश के विभिन्न सरकारी विभागों में रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया छह माह में पूरी की जाएगी। सरकार ने अगस्त 2023 तक भर्ती करने का लक्ष्य रखा है। इसको लेकर सामान्य प्रशासन विभाग तो नियमित समीक्षा कर ही रहा है। अब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। साढ़े सात हजार पुलिस आरक्षकों की भर्ती नए नियमों के आधार पर होगी। इसमें शारीरिक दक्षता के अंकों को मिलाकर प्रावीण्य सूची जारी होगी। सरकार ने राज्य, संभाग और जिला स्तरीय संवर्ग के रिक्त पदों की जानकारी मांगकर भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ करने का निर्णय लिया था। राज्य लोक सेवा आयोग और कर्मचारी चयन मंडल ने भर्ती प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। मार्च से परीक्षाएं भी प्रारंभ हो जाएंगी। उधर 7,500 पुलिस आरक्षक पद पर भर्ती होनी है। संबल हितग्राहियों को भी मिलेगा Ayushman Yojana का लाभ। भारत सरकार द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों के लिए Ayushman Yojana में निःशुल्क उपचार की व्यवस्था की है। इसमें हितग्राही का पांच लाख तक का उपचार निःशुल्क किया जाता है। इस योजना का लाभ संबल हितग्राहियों को भी दिया जाएगा। जिले में इसके लिए श्रमिकों का पंजीयन किया जा रहा है ताकि उन्हें भी Ayushman Yojana के तहत निःशुल्क उपचार उपलब्ध हो सके। आयात निर्यात प्रबंधन, Digital Marketing, डाटा एनालिटिक्स में प्रबंधन विकास कार्यक्रम का आयोजन 28 फरवरी से। उद्यमिता विकास केंद्र मध्य प्रदेश व सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली के संयुक्त तत्वाधान में पांच दिवसीय आयात निर्यात प्रबंधन, Digital Marketing, डाटा एनालिटिक्स में प्रबंधन विकास कार्यक्रम का आयोजन 28 फरवरी से 4 मार्च तक आयोजित किया जा रहा है। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम क्षेत्र में कार्यरत उद्यमियों अथवा उनके प्रबंधकों व सुपरवाइजर स्तर के अधिकारियों, कर्मचारियों और भावी उद्यमियों हैं तो यह प्रशिक्षण निःशुल्क रहेगा। पांच दिवसीय अवधि का आयात निर्यात प्रबंधन, Digital Marketing, डाटा एनालिटिक्स में प्रबंधन विकास कार्यक्रम का आयोजन इंदौर में 28 फरवरी 2023 से 4 मार्च 2023 तक किया जा रहा है। एक मार्च को प्रस्तुत होगा मध्य प्रदेश का बजट। स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए होंगे प्रावधान। सरकार एक मार्च को विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राज्य का बजट प्रस्तुत करेगी। इसमें स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए एससी, एसटी, ओबीसी सहित अन्य वर्गों के लिए संचालित योजनाओं के वित्तीय प्रावधान में वृद्धि प्रस्तावित की जाएगी। मुख्यमंत्री युवा अनुदूत योजना के माध्यम से राशन वितरण का काम चुनिंदा परिवहनकर्ताओं के स्थान पर स्थानीय युवाओं को देने के लिए खाद्य नागरिक आपूर्ति विभाग को बजट आवंटित किया जाएगा। मध्य प्रदेश से हज यात्रा पर जाएंगे करीब 5000 लोग, 10 मार्च तक भरे जाएंगे आवेदन। इस वर्ष प्रदेश से करीब 5000 लोग हज यात्रा पर जाएंगे। इसके लिए 10 फरवरी से आवेदन भरे जा रहे हैं। 10 मार्च तक आवेदन भरे जाएंगे। भोपाल व इंदौर से हज यात्रा के लिए सीधी फ्लाइट शुरू होगी। हज कमेटी के अध्यक्ष रफत वारसी ने बताया कि देश भर से एक लाख पिछहत्तर हजार हज यात्रियों का कोटा तय हुआ है। मध्य प्रदेश से करीब 5000 हज यात्री जाएंगे। बीते वर्ष की तुलना में हज यात्रा का खर्च पचास हजार रूपए तक कम होगा।
मध्य प्रदेश में ऊर्जा विभाग की विभिन्न कंपनियों में चार सौ तिरपन पदों पर होगी भर्ती। मध्य प्रदेश में बेरोजगार युवाओं के लिए अच्छी खबर है। अब मध्य प्रदेश में ऊर्जा विभाग की विभिन्न कंपनियों में चार सौ तिरपन पदों पर भर्ती की जाएगी। इसके लिए 21 फरवरी को ज्ञापन जारी किया जाएगा। मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि युवाओं को रोज़गार देने और बिजली कंपनियों के कार्यों के सुचारू संचालन के लिए यह भर्ती की जा रही है। इसमें सहायक यंत्री, कनिष्ठ यंत्री के पद शामिल है। मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर के अनुसार रिक्त पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 24 फरवरी से 16 मार्च 2023 तक किए जा सकेंगे। भर्ती की प्रक्रिया Madhya Pradesh power generating company द्वारा की जा रही है। डीएल का इंतज़ार, ज़रूरत 6000 कार्ड की, आय महज 50। क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय में ड्राइविंग लाइसेंस प्रिंट करने के लिए भोपाल से 50 कार्ड ही आ सके हैं। इस कारण 50 ही लाइसेंस बन सके, लेकिन विभाग में जनवरी व फरवरी की पेंडेंसी 6000 के ऊपर हो चुकी है। जिन लोगों की लाइसेंस क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय में लंबित है, उन्हें कार्यालय से निराश होकर लौटना पड़ रहा है। क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी एच के सिंह ने स्मार्ट चिप कंपनी को जल्द कार्ड उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं, ताकि पेंडेंसी क्लियर हो सके। राष्ट्रीय सूचना केंद्र के सारथी पोर्टल पर ड्राइविंग लाइसेंस से संबंधित सेवाएँ दी जा रही है। वाहन चार पोर्टल पर वाहनों से संबंधित सेवाएँ दी जा रही हैं। ड्राइविंग लाइसेंस व रजिस्ट्रेशन कार्ड प्रिंट करने की ज़िम्मेदारी स्मार्ट चिप कंपनी के पास है। एनएचएलएम ने बढ़ाई तारीख, अब 25 को खुलेंगे रोपवे के tender. National highway authority of India की सहयोगी संस्था national highway logistic management limited ने फूलबाग से लेकर किले तक एक दशमलव आठ आठ किलोमीटर लंबे रोपवे के निर्माण की टेंडर की डेट को आगे बढ़ा दिया है। पहले ये टेंडर 17 फरवरी को खोले जाने थे, लेकिन अब इसे 25 फरवरी को खोला जाएगा। 24 फरवरी तक कंपनियाँ इस टेंडर प्रक्रिया में भाग ले सकेंगी। इस रोपवे की कुल लागत 127 करोड़ 32 लाख रुपए बताई गई है। इसमें कंपनी को रोपवे तैयार करने के साथ ही उसका संचालन और संधारण भी करना होगा। ई नगर पालिका की सेवाओं को लेने के लिए आधार प्रमाणीकरण ज़रूरी। मध्य प्रदेश शासन द्वारा नगरीय विकास एवं आवास विभाग के ई नगर पालिका पोर्टल से संचालित विभिन्न सेवाओं के लिए आधार कार्ड प्रमाणीकरण आवश्यक किया गया है। इसके लिए गजट नोटिफिकेशन का प्रकाशन हो चुका है। निगम के नोडल अधिकारी विधि अनुप लिटोरिया ने बताया कि ई नगर पालिका पोर्टल पर उपलब्ध सेवाओं के लिए किसी भी व्यक्ति को स्वेच्छा से आधार प्रमाणीकरण प्रक्रिया करना ज़रूरी आवश्यक है। बशर्ते कि जब तक व्यक्ति को आधार आवंटित नहीं किया जाता, तब तक ऐसे व्यक्ति को ऑनलाइन सेवाओं का लाभ आधार नामांकन आईडी पर्ची प्रस्तुत करने पर दिया जाएगा। मध्य प्रदेश के इंदिरा सागर जलाशय में शुरू हुई चार seater water ambulance. Indira Sagar जलाशय के मछुआरों की आपात स्थिति में सहायता के लिए मध्य प्रदेश मत्स्य महासंघ सहकारी मर्यादित इंदिरा सागर के तत्वाधान में एनएचडीसी के सीएसआर योजना अंतर्गत प्रदाय की गई चार सीटर वाटर एंबुलेंस और लगभग 800 वर्ग फीट की फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म का वन मंत्री विजय शाह द्वारा मंगलवार को चारखेड़ा में फीता काटकर शुभारंभ किया गया। मंत्री शाह ने बताया कि यहाँ मछुआरों को रोज़गार मिलेगा और ग्राम चारखेड़ा इको टूरिज़्म सेंटर बनेगा। यहाँ से लोग हनुवंतिया और अन्य टापुओं पर जा सकेंगे। इसके अलावा यहाँ तितली पार्क और नर्सरी बनेगी। वाटर एंबुलेंस से आधे घंटे के अंदर बीमार मछुआरे को अस्पताल पहुँचाया जा सकेगा। शिक्षकों को बड़ी राहत, चॉइस फीलिंग के लिए फिर से खुलेगा पोर्टल। मध्य प्रदेश के शिक्षकों के लिए राहत भरी खबर है। जबलपुर हाईकोर्ट के आदेश पर चॉइस फीलिंग करने के लिए एमपी स्कूल शिक्षा विभाग फिर से पोर्टल खोलेगा। वहीं जब तक याचिका का निराकरण नहीं हो जाता, तब तक रिज़ल्ट भी जारी नहीं किया जाएगा। संभावना जताई जा रही है कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद अब जल्द ही पोर्टल को एक बार फिर ओपन किया जाएगा। मदरसों में धार्मिक तालीम के साथ योग की तैयारी, आयोग के अध्यक्ष के बयान से खलबली। मध्य प्रदेश में मदरसों में अब तालीम के साथ योग की शिक्षा भी दी जाएगी। मदरसों में धार्मिक तालीम के साथ अब योग को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। योग आयोग के अध्यक्ष वेद प्रकाश ने कहा, जल्द ही एमपी के मदरसों में धार्मिक तालीम के साथ ही योग की शिक्षा दी जाएगी। योग किसी धर्म संप्रदाय विशेष से संबंधित नहीं है। मदरसों में योग सिखाने पर उलेमा बोर्ड और कलमा सेंटर के अध्यक्ष के सुर भी अलग अलग हैं। मध्य प्रदेश में तालीम के साथ मदरसों में योग की ट्रेनिंग देने की मांग समय समय पर उठती है। योग आयोग के अध्यक्ष वेद प्रकाश ने योग प्रशिक्षण संस्थान में पदभार ग्रहण करने के दौरान कहा, कई देशों ने योग को अपनाया है, सभी शैक्षणिक संस्थाओं में योग के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा। रेलवे प्रशासन का टला मामला फिर शुरू। प्रदेश की पहली वंदे भारत ट्रेन जबलपुर इंदौर के बीच अप्रैल से चलाने की तैयारी। रेलवे प्रशासन high speed train Vande Bharat Jabalpur से इंदौर के बीच अप्रैल में चला सकता है। यह ट्रेन रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पर भी हॉल्ट लेगी। इसके लिए रेलवे तैयारियाँ कर रहा है। पहले यह ट्रेन फरवरी में चलाई जाना थी, लेकिन इसके लिए जो रैक आया था वह महाराष्ट्र को दे दिया गया था। इस कारण मामला टल गया। अब इसे फिर से चलाने का खाका तैयार किया गया है। वंदे भारत ट्रेन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। हालाँकि इसकी स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे है, लेकिन तकनीकी कारणों से अभी इसे इतनी रफ्तार से नहीं चलाया जा रहा है। अभी तक high speed train Shatabdi express है, जो 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है। सत्रह हेक्टेयर के कन्वेंशन सेंटर की ज़मीन का होगा भू उपयोग परिवर्तन। सुपर कॉरिडोर की योजना एक सौ बहत्तर की सत्रह हेक्टेयर ज़मीन पर प्राधिकरण दस हज़ार की बैठक क्षमता वाला विशाल कन्वेंशन सेंटर निर्मित करवाना चाहता है, लेकिन इस ज़मीन का भू उपयोग मास्टर प्लान में आवासीय है, लिहाजा सह वाणिज्यिक करवाने के लिए बोर्ड से प्रस्ताव मंजूर कर नगर और ग्राम निवेश को भू उपयोग परिवर्तन के लिए भेजा जाएगा। आज आयोजित बोर्ड बैठक में इसके अलावा टीपीएस नौ और दस के सात सौ से अधिक आपत्तिकर्ताओं की सुनवाई के पश्चात गठित समिति के प्रतिवेदन पर चर्चा की जाएगी, जिसमें तिलक नगर एक्सटेंशन जैसी संस्था की ज़मीन को विकास शुल्क जमा करवाने के साथ सशर्त मुक्त किया जा सकेगा। वहीं स्टार्टअप पार्क के लिए कंसल्टेंट की नियुक्ति का निर्णय भी बोर्ड लेगा।
राज्य के पेंशनरों के लिए अच्छी खबर, पेंशन राशि में होगी वृद्धि, अब मिलेंगे एक हज़ार। मध्य प्रदेश के पेंशनरों के लिए अच्छी खबर है, वृद्धावस्था पेंशन योजना पर ताज़ा अपडेट है। अब बुज़ुर्ग पेंशनरों को हर महीने एक हज़ार पेंशन राशि मिलेगी। वर्तमान समय में यह राशि छह सौ रूपए प्रति माह है, जिसमें करीब सत्तर फ़ीसदी की बढ़ोतरी होगी और हर पेंशनर्स को चार सौ रूपए का फ़ायदा मिलेगा। दरअसल हाल ही में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया था कि अब वृद्धावस्था पेंशन में बढ़ोतरी की जाएगी। वृद्धावस्था पेंशन अब छह सौ से बढ़कर एक हज़ार रूपए प्रति महीना होगी। बुज़ुर्ग पात्र महिलाओं को भी छह सौ रूपए की पेंशन में चार सौ रूपए और जोड़कर एक हज़ार रूपए दिए जाएँगे। हालाँकि इसका लाभ कब से दिया जाएगा, यह भी स्पष्ट नहीं है। फिर बढ़ सकती है लोन की ईएमआई। आरबीआई ने दिया ब्याज दर में बढ़ोतरी का संकेत। एक बार फिर से जनता की जेब पर कर्ज का भार बढ़ सकता है। इसके चलते लोन की किश्तें फिर से महँगी हो सकती है। आरबीआई ने आज इस प्रकार के संकेत दिए हैं। बुधवार को आरबीआई की मौद्रिक नीति बैठक के मिनट्स जारी किए गए। इसमें आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि अभी महँगाई के साथ भू राजनीतिक तनाव व वैश्विक वित्तीय बाज़ार में जारी उतार चढ़ाव को देखते हुए बैंक दरों में बढ़ोतरी को रोकना समय से पहले का कदम होगा। पिछली बैठक में छह सदस्यीय एमपीसी के चार सदस्यों ने रेपो रेट में वृद्धि की थी, जबकि दो ने इसके खिलाफ वोट दिया था। अनिल कुमार को रूपांकर कलाओं के लिए राज्य शिखर सम्मान। खजुराहो में जनजाति गाँव आदि वर्त के शुभारंभ कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वर्ष 2021 के लिए मध्य प्रदेश की नौ विभूतियों को राज्य शिखर सम्मान से नवाजा है। ग्वालियर में जन्मे भोपाल के निवासी अनिल कुमार को रूपांकर कलाओं के लिए राज्य शिखर सम्मान प्रदान किया गया है। उनके सहित आठ अन्य विभूतियों को भी यह सम्मान प्रदान किया गया है। मोदी सरकार में दो सौ उनतीस प्राचीन मूर्तियाँ विदेश से वापस लाई गईं। आजादी के बाद से वर्ष 2013 तक विदेश से भारत की विरासत लौटाकर लाने के नाम पर सिर्फ़ तेरह प्राचीन प्रतिमाएँ लाई गईं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आठ वर्ष के कार्यकाल में दो सौ उनतीस प्रतिमाएँ लाई गई हैं। खजुराहो में आयोजित की जा रही जी ट्वेंटी की पहली सांस्कृतिक बैठक इस दिशा में महत्वपूर्ण योगदान देगी। नई शराब नीति में बार में सस्ती शराब और बियर नहीं बिकेंगी। मध्य प्रदेश सरकार ने 2023-24 की नई शराब नीति को स्वीकृति दी है। वाणिज्य कर विभाग की तरफ़ से 1 अप्रैल 2023 से आयुक्त आबकारी विभाग मध्य प्रदेश को नई शराब नीति के क्रियान्वयन के लिए निर्देश जारी किए। इसके अनुसार नई शराब नीति के तहत अब बार में सस्ती शराब और बियर नहीं बिकेंगी। वहीं हेरिटेज शराब को टैक्स फ्री किया गया है। मध्य प्रदेश के कर्मचारियों के लिए kamalnath ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से की ये बड़ी मांग। कांग्रेस ने अपने शासनकाल में लागू की गई मुख्यमंत्री राज्य कर्मचारी बीमा योजना फिर से प्रारंभ करने की मांग की है। इसे लेकर पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ने सीएम शिवराज सिंह चौहान को एक पत्र लिखा है। साथ ही कहा है कि ये योजना बंद कर शिवराज सरकार का कर्मचारी विरोधी चेहरा हुआ उजागर हो गया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार ने योजना शुरू की थी और इसके अंतर्गत राज्य सरकार के कर्मचारी और सेवानिवृत्त कर्मचारियों के लिए 10 लाख तक के कैशलेस इलाज की सुविधा थी, लेकिन बीजेपी ने इसे बंद कर दिया। अब kamalnath ने पत्र लिखकर इसे फिर शुरू करने की मांग की है।
विकास यात्रा में तैयार हुआ विधानसभा वार लेखा जोखा, कांग्रेस को घेरेगी भाजपा। मध्य प्रदेश में पाँच फरवरी से विकास यात्रा चल रही है। इसमें विधानसभा वार विकास कार्यों का लेखा जोखा तैयार किया गया है। इसके आधार पर भाजपा सदन से लेकर मैदानी स्तर तक कांग्रेस को घेरेगी। दरअसल कांग्रेस ने सत्ताईस फरवरी से प्रारंभ होने जा रहे विधानसभा के बजट सत्र में विभिन्न मुद्दे उठाकर और आरोप पत्र के माध्यम से सरकार को घेरने की तैयारी की है। पाँच फरवरी से चल रही विकास यात्रा में अब तक सत्ताईस लोकार्पण और बीस विकास कार्यों का शिलान्यास हो चुका है। विभिन्न योजनाओं के लिए प्राप्त छह लाख इकहत्तर हजार आवेदन में से साढ़े पांच लाख का निराकरण किया जा चुका है। सरकार ने विभागवार और विधानसभा वार विकास कार्यों का लेखा जोखा तैयार कराया है। खंडवा जिले में तीन सौ इक्यावन जिलेटिन रॉड और 50 डेटोनेटर जब्त। गांव केलवा खुर्द में मोहना रोड स्थित खेत पर बने मकान में नर्मदा नगर थाने की पुलिस ने दबिश देकर तीन सौ इक्यावन जिलेटिन रॉड, तीन सौ इक्यावन और 50 डेटोनेटर कैप जब्त की। अवैध रूप से विस्फोटक रखने वाले मुन्ना सोनी पर कार्रवाई करते हुए केस दर्ज किया। वह मछली पकड़ने वालों को विस्फोटक बेचता था। हवा का रुख बदला, मध्य प्रदेश में तपिश से कुछ राहत मिली। पश्चिम विक्षोभ के आगे बढ़ने के साथ ही प्रेरित चक्रवात समाप्त हो गया है। इस वजह से हवा का रुख बदलकर पश्चिमी हो गया है। उधर हवा के साथ कुछ नमी आने के कारण ऊंचाई के स्तर पर बादल बन गए हैं, जिसके चलते तापमान में गिरावट होने लगी है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक 25 फरवरी तक तापमान में गिरावट होने की संभावना है। उसके बाद तापमान में कुछ बढ़ोतरी होने लगेगी। उधर बुधवार को मध्य प्रदेश में सबसे कम 9.8 डिग्री सेल्सियस तापमान मलाजखंड में दर्ज किया गया। सबसे अधिक 35.5 डिग्री सेल्सियस तापमान दमोह में रिकॉर्ड किया गया। अब यूपीआई सुविधा का लाभ उठा सकेंगे अंतर्राष्ट्रीय यात्री। आरबीआई ने शुरू की सर्विस। भारतीय रिजर्व बैंक ने घोषणा की है कि भारत आने वाले सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्री एकीकृत भुगतान इंटरफेस का उपयोग करके लोकल पेमेंट करने में सक्षम होंगे। जब तक वे भारत में रहेंगे तब तक उन्हें ये सेवा मिलती रहेगी। यह सुविधा कल से ही प्रभावी है। यात्रियों को प्रीपेड पेमेंट्स इंस्ट्रूमेंट्स वॉलेट जारी किए जाएंगे जो भुगतान करने के लिए यूपीआई से जुड़े होंगे। जी ट्वेंटी राष्ट्रों के प्रतिनिधि भी इस यूपीआई सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। यूपीआई लिंक्ड वॉलेट्स को ICICI bank, IDFC first bank द्वारा दो गैर बैंक पीपीआई जारीकर्ताओं के साथ जोड़ा गया है। इन्हें पाइन लैब्स प्राइवेट लिमिटेड और ट्रांसकॉप इंटरनेशनल लिमिटेड नाम दिया गया है। स्कूल में दाखिले के नियम बदले, इस उम्र के बच्चों को मिलेगा कक्षा एक में प्रवेश। केंद्रीय सरकार ने स्कूल में दाखिले के नियमों को लेकर बड़ा बदलाव किया है। बुधवार को शिक्षा मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को निर्देश जारी किए हैं, जिसमें पहली कक्षा में प्रवेश के लिए बच्चों की एक उम्र निर्धारित की गई है। नई शिक्षा नीति के तहत कक्षा एक में दाखिले के लिए छात्रों की उम्र छह साल या उससे अधिक होना अनिवार्य होगा। इससे पहले भी सरकार ने प्राथमिक शिक्षा के नियमों में बदलाव करने की बात कही थी। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के मुताबिक मूलभूत चरण में सभी बच्चों के लिए पाँच साल सीखने का मौका शामिल किया गया है, जिसमें से तीन साल प्री स्कूल के लिए और दो साल कक्षा एक और दो के लिए है। ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।